महिलाओं और बच्चियों को घर से निकलने में डर लग रहा है। एक भय का माहौल बना हुआ है। जंगल राज की दुहाई देने वाले लोग आज मुँह में दही जमा कर बैठे हैं। बिहार की बेटियों की हत्या किया जा रहा है। बिहार में नीतीश कुमार जी और भाजपा की सरकार है। इन 18 सालों में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा कुशवाहा समाज की हत्या हुई है। लेकिन हम लोग अब चुप बैठने वाले नहीं हैं। जल्द से जल्द आ, सरकार प्रशासन इस पे एक्शन ले, नहीं तो हम लोग चले।
Sima Kushwaha का उनके माँ से, Neetu के माँ से वार्ता चल रहा था, अब वो बाहर आ रहे हैं। हम बात करने का प्रयास करेंगे कि क्या कुछ कह रहे हैं Sima Kushwaha. मैं आपको बता दूँ कि लगातार उनके फैमिली के साथ उनका वार्ता चल रहा था और वो बाहर आए हैं। मैम, जिस तरीके से कहीं ना कहीं लगातार एक के बाद एक बेटी का हत्या हो रहा है, तो परिजन इंसाफ मांगने के लिए कहाँ जाएं?
देखिए, आज पूरे बिहार में महिलाओं और बच्चियों को घर से निकलने में डर लग रहा है। एक भय का माहौल बना हुआ है। जिस प्रकार से बिहार में अपराधी खुलेआम हत्या, बलात्कार, अपहरण, लूट जैसी घटनाओं को दिन दहाड़े अंजाम दे रहे हैं। जंगल राज की दुहाई देने वाले लोग आज मुँह में दही जमा कर बैठे हैं। बिहार की बेटियों की हत्या किया जा रहा है। 18 सालों से बिहार में नीतीश कुमार जी और भाजपा की सरकार है। इन 18 सालों में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा कुशवाहा समाज की हत्या हुई है। लगातार बिहार की बेटियों की हत्या हो रही है। हम प्रशासन से कहना चाहेंगे कि अपराधियों को गिरफ्तार कर उसे कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। अभी महीने दिन के अंदर दो नाबालिग बच्चियों को अपहरण कर उसे अपराधियों द्वारा हत्या कर दिया जा रहा है। इस पे प्रशासन को कड़ी निगरानी रखनी चाहिए।
अच्छा, Neetu के परिजन लगातार ये कह रहे हैं कि जिला प्रशासन काफी सुस्ती काम कर रही है, सुस्त तरीके से काम कर रही है इस केस में, तो जिला प्रशासन से क्या कुछ अपील कर रहे हैं?
हम तो कह कह ही रहे हैं कि प्रशासन जो है इस पे इस पे थोड़ा जल्द एक्शन ले और जल्द से जल्द अपराधियों को पकड़कर कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। अगर ऐसा अगर नहीं कुछ हो रहा है हफ्ता रोज के अंदर में तो हम लोग धरना देंगे, सड़क जाम करेंगे, चक्का जाम करेंगे, हम लोग रोड पर उतरेंगे। हम लोग चुप
अच्छा, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार ये नारा देते हैं, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, और इस तरीके का घटना तो बेटियां अपने आप को सुरक्षित कैसे महसूस करें?
तो देख ही रहे हैं क्या हो रहा है बिहार में। हर रोज हर न, हर रोज कोई ना कोई घटना हो ही रहा है और बिहार में गुंडा राज चल रहा है।
अच्छा, एक बात बताइए श्रेया, अब Neetu, बिहार में इससे पहले भी कई ऐसी बड़ी घटनाएं देखा गया है, लेकिन बड़ा एक्शन नहीं होता है, क्यों?
देखिए, बड़ा एक्शन नहीं हो रहा है, ये तो लापरवाही है सरकार का भी, प्रशासन का भी, लेकिन हम लोग अब चुप बैठने वाले नहीं हैं। जल्द से जल्द आ, सरकार प्रशासन इस पे एक्शन ले, नहीं तो हम लोग चक्का जाम करेंगे।
अच्छा, अंतिम सवाल मेरा आपसे है, आज आप Neetu के घर पे आए हैं, Neetu के परिजनों को क्या आश्वासन दे रही है Sima Kushwaha?
हम इस परिवार के साथ खड़े हैं, आ, अपनी तरफ से हर वो आ, मतलब मदद करेंगे और हमेशा साथ खड़े रहेंगे। और रह गया ये जो इस मामले में हम पूरा साथ देंगे।
तो अभी आप सुन रहे थे बिहार की चर्चित महिला नेत्री Sima Kushwaha को। इनका साफ तरीके से कहना है कि Neetu के परिवार के हम साथ में खड़े हैं और हर तरीके का मदद हम करने को तैयार हैं और जल्द से जल्द जिला प्रशासन इसमें बड़ी कार्रवाई करे और अगर बड़ी कार्रवाई नहीं करेंगे तो हम आंदोलन के लिए भी बद्ध होंगे। फिलहाल आप बने रहें Media Darshan के साथ।